हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज अपन इस वीडियो में 147 स्टार्ट कर रहे हैं। 147 Block 1, जिसमें UNIT 1 जो कि हमारी कंपाउंड्स ऑफ 3D metals है वो अपन शुरू करेंगे। देखो तो इसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है वो मैं आपको बताती हूँ। ये हमारा Block 1 है जो कंपाउंड्स ऑफ 3D metals इसका नाम है। इसमें UNIT 1 जो हमारी inorganic Reagents है वो हम यहाँ स्टार्ट कर रहे हैं आज। Then इसमें 4 यूनिट्स हैं, फिर हम ये कवर करेंगे। तो ये जो यूनिट है, आई मीन ये जो कोड है, इसमें आपको organometallic, polynuclear hydrocarbons, UV, IR, bio inorganic सब पढ़ना है। तो अभी हम बायो इनऑर्गेनिक स्टार्ट कर रहे हैं। Okay, so not bio inorganic, compounds of 3D metal start कर रहे हैं। So we are basically dealing with the bio inorganic के मैंने आपको वीडियोस तो वैसे भी अपलोड कर दिए हैं। यहाँ हम inorganic Reagents की बात करेंगे। तो देखो बहुत सारे रिएजेंट्स होते हैं, बट इस यूनिट में जो हम डिस्कस करेंगे वो हम ट्रांजिशन मेटल्स के, अ, रिएजेंट्स देखेंगे बेसिकली। जैसे पोटेशियम डाइक्रोमेट है तो उसमें क्या है, क्रोमियम आ रहा है, है ना, तो ये क्या है, ट्रांजिशन मेटल है। और जब मैंने आपको यूनिट अपलोड की है ना, अ, वीडियो अपलोड किया है जिसमें ट्रांजिशन मेटल पढ़ा है, तो वो अच्छे से देखना, ठीक है। तो इस, क्योंकि, क्योंकि इसमें एक टॉपिक रिपीट हो रहा है जो है oxidation state displayed by the designs. फिर इनकी preparation है, बहुत सारे रिएजेंट्स हैं, उनकी preparation है, नॉमेनक्लेचर है और केमिकल रिएक्शन और फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं। तो ये ना याद करने वाली यूनिट होती है, इसमें हम कुछ भी ज़्यादा मतलब समझने वाला नहीं है, बट ठीक है अपन स्टार्ट करते हैं। तो देखो जो ऑक्सीडेशन स्टेट है जो कि क्रोमियम, मैग्नीज और आयरन डिस्प्ले करते हैं वो हमें यहाँ पढ़नी है। तो अपन स्टार्ट करते हैं। देखो ये जो टेबल दी हुई है यहाँ पे, इसमें देखो chromium plus two plus three plus six exhibit कर रहा है। तो मैंने आपको पहले ही बोला था ये सब आप तभी देख पाओगे जब आपको एटॉमिक नंबर याद हो इनके। तो आपको एटॉमिक नंबर याद करने पड़ेंगे, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको बोला क्रोमियम, तो scandium, titanium, vanadium, chromium, chromium is 24, तो इसका हो गया four S two three D four, ठीक है। बट हम इसको लिख देते हैं four S one three D five because of extra stability, है ना। हाफ फील्ड की एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी होती है 1 2 3 4 5, इसलिए हम इसको ऐसा लिखते हैं, है ना, ये मॉडिफाइड है। अब क्रोमियम इस ऑक्सीडेशन स्टेट में कौन-कौन से, अ, आई मीन इस कॉन्फ़िगरेशन में कौन-कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकता है।
तो जैसे प्लस टू शो करता है, प्लस टू शो करता है तो दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएँगे तो थ्री डी फोर होगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। प्लस थ्री शो करेगा तो एक यहाँ से निकल गया, दो यहाँ से निकल गए, थ्री डी थ्री हो गया। प्लस सिक्स मतलब पूरे इलेक्ट्रॉन्स निकल जाए, तो ये हो गई क्रोम, क्रोमियम की, ठीक है। फिर देखते हैं हम मैंगनीज की, तो scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, twenty three, twenty five हो गया इसका, four S two, three D five. अब ये प्लस टू अगर शो करेगा तो दो इलेक्ट्रॉन एस से निकल गए तो बचा थ्री डी फाइव। अगर ये प्लस थ्री शो करेगा तो ये एक और इलेक्ट्रॉन डी से निकल गया, थ्री डी फोर। अगर ये प्लस फोर शो करेगा तो दो इससे दो इससे थ्री डी थ्री। अगर ये प्लस सिक्स शो करेगा तो फाइव और सिक्स थ्री डी वन बचेगा। सेवन अगर शो करता है तो सारे इलेक्ट्रॉन निकल जाएँगे। इस तरीके से आप याद कर सकते हो कि chromium plus two plus three plus six, manganese तो सेवन तक जाएगा starting from plus two, iron जाएगा प्लस सिक्स तक। अब आयरन की बात करते हैं, ठीक है, इस पे क्वेश्चन आता है कि आयरन प्लस सिक्स शो क्यों करता है। देखो आयरन अगर हम देखें आयरन की कॉन्फ़िगरेशन, तो आयरन जो हमारा, ये देखो यहाँ लिखा हुआ है ये लाइन कि आयरन प्लस थ्री ज्यादा स्टेबल है aqueous as compare to iron plus two. ऐसा क्यों है तो देखते हैं अपन। देखो जैसे आयरन अगर हम scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron twenty six, तो four S two three D six इसका कॉन्फ़िगरेशन है। अगर प्लस टू बोलते हैं तो ये दो इलेक्ट्रॉन इससे निकल गए, थ्री डी सिक्स बचा, ठीक है। और एक प्लस थ्री अगर बोलते हैं तो एक और इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो फाइव। तो ऑब्वियस सी बात है D five is more stable configuration as it is half filled, है ना, तो ये हमारा ज्यादा स्टेबल हो जाता है, इसलिए जो प्लस थ्री वाला है ये हमारा ज्यादा स्टेबल है as compare to what plus two से, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है हमारा। फिर एक चीज और आती है यहाँ पे कि जैसे जैसे हम लेफ्ट से राइट मूव करते हैं पीरियोडिक टेबल में, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है, है ना, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है तो इससे क्या होता है कि जो हायर OXIDATION स्टेट है वो इजीली शो नहीं कर पाते हैं, है ना। तो हायर OXIDATION स्टेट जैसे प्लस सेवन, मैंगनीज के बाद कोई शो नहीं करता। रीजन ये है कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है, ज़्यादा तेजी से जो बाहर के इलेक्ट्रॉन्स है उसको न्यूक्लियस का होल्ड रहता है, तो क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन मूव नहीं कर पाते, जंप नहीं कर पाते, है ना, तो वो हायर OXIDATION स्टेट शो नहीं कर पाएँगे। तो ये हमारा एक रीजन था।
फिर अगर हम क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट देखें तो हमने देख लिया। अब एक रिएजेंट है जैसे ये K two C R two O seven, K two C R two O seven है पोटेशियम डाइक्रोमेट, ये है पोटेशियम क्रोमेट, ठीक है। ये क्या है यहाँ पे क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट जो इसमें है K two C R O four में क्या है, टू ऑक्सीजन की क्रोमियम की निकालनी है, माइनस टू चार्ज होता है ऑक्सीजन पे, कितना हो गया two plus x minus eight, यहाँ इक्वल्स टू जीरो रहता है, तो ये कितना हो गया, यहाँ पे बचा six, x equals to six आ जाएगा। तो यहाँ पे क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, सिक्स है। अब क्या करता है ये कि बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होता है, जिसका रिडक्शन होता है, है ना। तो प्लस सिक्स से ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है, प्लस थ्री में, है ना। तब ये बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बिहेव करता है और प्लस थ्री में कन्वर्ट हो रहा है। कोई भी चीज कन्वर्ट किसी चीज में तब होती है जब स्टेबिलिटी चाहिए हो, तो क्रोमियम प्लस थ्री हमारा ज्यादा स्टेबल होता है क्रोमियम प्लस सिक्स से, क्योंकि प्लस सिक्स में तो सारे इलेक्ट्रॉन ही चले गए क्रोमियम के। ओके, तो ये हमारा ऑक्सीडेशन स्टेट है। ये सारी आपको, ये आपको याद करनी पड़ेंगी टेबल्स, ठीक है। अब एक बात यहाँ आती है कि for any of these metal, जैसे ही डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन एक्सीड होता है, डी इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, है ना। क्यों नहीं करते हैं, होल्ड बहुत ज्यादा हो जाता है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का, और ऑक्सीडेशन स्टेट हायर, ये हायर शो नहीं करते, ठीक है। तो अब क्या होगा, जो लो ऑक्सीडेशन स्टेट होते हैं वो पाई बॉन्डिंग लिगेंड जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड है, ये क्या करता है ना कि मेटल को लो ऑक्सीडेशन स्टेट में भी स्टेबल करता है। जब आप मेटल कार्बोनिल पढ़ोगे तब मैं आपको उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड का पढ़ाऊँगी, तो ये क्या है, पाई बॉन्डिंग लिगेंड है, या इसको हम पाई एसिडिक लिगेंड भी कहते हैं। जनरली क्या होता है कि लिगेंड मेटल को देता है, बट कार्बोनिल के केस में क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड के केस में कि मेटल भी डी ऑर्बिटल को देता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे ये चीजें होती हैं कि वो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में भी स्टेबल होता है। फिर क्या होता है कि higher oxidation state are displayed with electronegative elements, electronegative elements जैसे ऑक्सीजन, फ्लोरीन, और जो कंपाउंड्स होते हैं हायर ऑक्सीडेशन स्टेट्स के वो क्या ऑक्सीडाइजिंग नेचर के होते हैं एंड कोवेलेंट, बल्कि जो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट के होते हैं वो रिड्यूसिंग होते हैं और आयोनिक नेचर के होते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका देखो ये एक दिया हुआ है, आयरन की maximum oxidation state plus six क्यों होती है, तो अभी अपन ने देखा कि स्टेबल उस फॉर्म में वो होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ preparation आ गई है, तो इन सब की preparation हमें पढ़नी है। Potassium dichromate, potassium permanganate, hexa cyano, potassium hexacyanoferrate, है ना। अब उसके ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करेंगे तब हम आगे लिखेंगे। ये सारे की आपको preparation पढ़नी है। तो आज अपन पोटेशियम डाइक्रोमेट की देखते हैं। ओके, तो देखो पोटेशियम डाइक्रोमेट एक बहुत इंपॉर्टेंट इनऑर्गेनिक रिएजेंट है जो हमें लैब में इजीली मिल जाता है, ठीक है।
सो, आप इसका इंडस्ट्रियल PREPARATION कैसे होता है? तो इसका इंडस्ट्रियल PREPARATION में हम ओर यूज करते हैं जिसको हम बोलते हैं chromite ore. And chromite ore का जो फॉर्मूला होता है वो होता है Fe O C R two O three, ठीक है। ये ओर का यूज होता है। कंसंट्रेटेड ओर रहता है, इसको हम ट्रीट करते हैं sodium, excess of sodium carbonate से। अब मैं इसको फॉर्मूला लिखती हूँ, ठीक है। एक्सेस ऑफ Na2CO3 से आप इसको रिएक्ट करवाते हो, और किसकी प्रेजेंस होती है? ऑक्सीजन की। तो ये क्या बनाता है, देखो अब ये जो है ना, ये और क्रोमाइट ओर, ये कन्वर्ट किसमें हो जाएगा? सोडियम क्रोमेट में। तो ये NaCrO4, Na2CrO4 बन जाएगा, बाकी फेरिक ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे निकल जाएगी। ये रिएक्शन तो हमें याद रहेगी। अब क्या होगा, ये जो रोस्टेड मास आया सोडियम क्रोमेट का, इसको हम क्या करते हैं, वाटर के साथ ट्रीट करते हैं, ठीक है। और इससे क्या होता है कि ये जो हमारा है फेरिक ऑक्साइड, ये इनसॉल्युबल रेसिड्यू के फॉर्म में रह जाता है, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, अब हमारे पास सोडियम क्रोमेट है, ठीक है, उसका सोल्यूशन है वाटर में। अब हम क्या करेंगे, इसको सोडियम क्रोमेट में सल्फ्यूरिक एसिड डालेंगे। जैसे ही सल्फ्यूरिक एसिड डालेंगे, हमारा क्या होगा, यहाँ पे Na2Cr2O7 बन गया, ठीक है। डाइक्रोमेट वाला यहाँ पे आ गया Cr2O7, और ये सोडियम सल्फेट और वाटर यहाँ से निकल गए। अब हमारे पास डाइक्रोमेट तो आ गया Cr2O7। अब हमें पोटेशियम चाहिए, तो पोटेशियम चाहिए तो क्या करेंगे, KCl के साथ रिएक्शन करा देंगे। तो Na2Cr2O7 की रिएक्शन KCl के साथ होगी, पोटेशियम डाइक्रोमेट बन जाएगा और NaCl। तो NaCl को, NaCl भी सोल्यूशन में है, तो NaCl को हम फिल्टर कर लेंगे और जो हमारा पोटे-, जो नीचे बचेगा वो क्या होगा, हमारा पोटेशियम डाइक्रोमेट होगा। अब ये बहुत प्यारा ऑरेंज कलर का लिक्विड होता है, है ना। इसके अगर आप क्रिस्टल्स भी देखोगे तो ब्यूटीफुल ऑरेंज कलर के क्रिस्टल्स आपको मिलेंगे, ठीक है। अब डाइक्रोमेट और क्रोमेट इंटरकन्वर्टेबल है एक्वस मीडियम में, ठीक है। कब पीएच पे डिपेंड करती है ये चीज, ठीक है। तो oxidation state of chromium in chromate, ठीक है, एंड डाइक्रोमेट is same. अब देखो क्रोमेट है C R O four two negative और डाइक्रोमेट है C R two O seven two negative. अब यहाँ पे अगर हम ऑक्सीडेशन देखें तो minus eight equals to minus two, ये यहाँ जाएगा तो यहाँ भी क्रोमियम की प्लस सिक्स है, two x minus fourteen equals to minus two, यहाँ से अपन टू एक्स मान लेते हैं, ये ट्वेल्व हो गया और यहाँ भी एक्स इक्वल्स टू सिक्स, तो ये इन दोनों में प्लस सिक्स और प्लस सिक्स क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है। अब ये दोनों देखो, अगर H plus लेगा तो वाटर निकल जाएगा और C R two O seven two negative बनेगा। यहाँ पे ओ एच आयन के साथ रिएक्शन होगी तो C R O four two negative वो वाटर बनेगा, ठीक है। तो इससे हमें क्या लग रहा है कि thus there is a pH dependent equilibrium between chromate and the dichromate. H plus accept कर रहा है ये, है ना, यहाँ पे क्या हो रहा है, OH एक्सेप्ट कर रहा है। सो, अब क्या होगा कि एसिडिक मीडियम में प्रीडोमिनेंट स्पीशीज डाइक्रोमेट होगी, जो कि ये है, है ना, H plus देगा, ये देगा इन द सेंस यहाँ पे ये एक्सेप्ट कर रहा है और यहाँ वाटर बना रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा कि अल्कलाइन सोल्यूशन में जब OH के साथ रिएक्शन हो रही है तो क्रोमेट हमारा डोमिनेंट होगा। तो ये आपकी ओवरऑल रिएक्शन है जिसमें C R two O seven देखो H plus दे रहा है, रिलीज हो रहा है, तो ये एसिडिक बिहेव कर रहा है और ये OH एक्सेप्ट कर रहा है यहाँ पे, तो ये बेसिक की तरह यहाँ पे हम बोल सकते हैं बिहेव कर रहा है। अब इसका नॉमेनक्लेचर देखेंगे तो potassium dichromate six is the IUPAC nomenclature. Potassium dichromate six IUPAC nomenclature है पोटेशियम डाइक्रोमेट का, जहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट क्रोमियम की ब्रैकेट में लिखते हैं, ठीक है। ये स्टेटमेंट कभी-कभी लिखने आ जाता है। फिर अब उसका स्ट्रक्चर देखते हैं। तो देखो स्ट्रक्चर हमें पता है कि K two C R two O seven है, ठीक है, C R two O seven and C R O four two negative, दो आयंस हैं, हमें इनका स्ट्रक्चर देखना है। तो the structure of chromate, chromate that is C R O four two negative and dichromate C R two O seven. Dichromate क्यों, डाइक्रोमियम, दो क्रोमियम के एटम्स हैं, तो ये यहाँ पे विजिबल है। तो देखो क्रोमेट आयन जो है हमारा ये टेट्राहेड्रल शेप का है और यहाँ पे C R O C R ये वाले केस में जब आप देखोगे तो बॉन्ड एंगल 126 का आपको मिलेगा, ठीक है। तो देखो ये आपका क्रोमेट का स्ट्रक्चर है, सिंपल है, ठीक है। 166 आप देखोगे यहाँ पिकोमीटर इसकी लेंथ है। अब आप देखोगे डाइक्रोमेट का स्ट्रक्चर, तो डाइक्रोमेट में दो क्रोमियम लगा दो, तीन तीन ऑक्सीजन लगा दो और एक ऑक्सीजन से ये बॉन्ड बन रही है, इसका बॉन्ड एंगल 126 है और 179 पिकोमीटर इनकी बॉन्ड लेंथ है, ठीक है। अब अपन देखते हैं इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में ऑरेंज कलर का सॉलिड है, सॉल्युबल है ठंडे पानी में और फ्रीली सॉल्युबल है हॉट वाटर में। Now chemical properties, ठीक है। तो सी आर ओ थ्री जो है, आप अभी देखोगे एक फॉर्मूला आएगा, ये क्रोमिक एसिड है, ठीक है। ये किसका है, ये क्या है, ये एनहाइड्राइड है, ठीक है। क्रोमिक एसिड का एनहाइड्राइड है ये सी आर ओ थ्री, जो कि लेबोरेटरी ग्लासवेयर्स वगैरह क्लीन करने के लिए यूज होता है।
तो केमिकल प्रॉपर्टीज आप देखो तो यहाँ पे अगर हम देखें तो अगर आप हीट करोगे K R two O seven K two C R two O seven को, पोटेशियम डाइक्रोमेट को, तो आपको ऑक्सीजन और C R two O three और पोटेशियम क्रोमेट मिलेगा। ठीक है, अब कंसंट्रेटेड एसिड अगर आप ऐड करते हो इसमें, है ना, कूल सोल्यूशन में पोटेशियम डाइक्रोमेट के, तो रेड कलर के क्रिस्टल्स मिलते हैं किसके, क्रोमिक एसिड के। ठीक है, क्रोमिक एसिड के रेड कलर्स के क्रिस्टल्स मिलते हैं कब, जब आप इसमें सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करते हो। अब पोटेशियम डाइक्रोमेट को अगर हीट करते हो कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ तो आपकी ऑक्सीजन यहाँ पे इवॉल्व होती है। रिएक्शंस आपको याद रखनी है, तीन रिएक्शंस पढ़ी। सबसे पहले पोटेशियम डाइक्रोमेट में अगर हमने हीट किया तो हमारी ऑक्सीजन इवॉल्व हुई और क्या मिला, K two C R O four potassium chromate. अब हमने सल्फ्यूरिक एसिड ठंडे पानी में सल्फ्यूरिक एसिड अगर ऐड किया तो क्या हुआ, क्रोमिक एसिड मिला, रेड कलर के क्रिस्टल्स। अब अगर हम हीट कर रहे हैं और सल्फ्यूरिक एसिड ऐड कर रहे हैं, ठीक है, मतलब सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करने के बाद हीट किया तो हमको ऑक्सीजन इवॉल्व हो रही है। ठीक है, अब अगर आप कंसंट्रेटेड एच सी एल यूज करोगे तो आपका के सी एल तो बनेगा ही बनेगा, C R C L three chromium chloride बनेगा, वाटर और क्लोरीन गैस इवॉल्व होगी। तो एच सी एल यूज करो तो क्लोरीन गैस इवॉल्व होगी, ये याद रखना है। ठीक है, बाकी बैलेंस आप कर लेना। फिर डाइल्यूट एल्कली अगर आप ऐड करते हो तो एल्कली मतलब कोई बेस, तो जिसमें ओ एच होगा, तो ऑरेंज कलर के क्रिस्टल्स आपको येलो कलर में चेंज होते हुए दिखेंगे। वो किस वजह से होंगे, वो K two C R O four के बनने की वजह से होंगे। और inorganic CHEMISTRY में यही बहुत इंपॉर्टेंट है, कलर चेंज हुआ किस लिए हुआ, कौन सा आयन था, कलर चेंज हुआ क्या बना। तो येलो कलर किसके कारण है, K two C R O four के कारण है येलो कलर। रेड कलर किसके कारण था, सी आर ओ थ्री। ठीक है, ऑरेंज कलर किसका है, K two C R two O seven, याद रखना। अब K two C R O four फिर से ऑरेंज कलर में चेंज हो जाता है अगर हम उसमें एसिड ऐड करें तो। एक प्रॉपर्टी हो गई एसिड बेस वाली, जैसे बेसिक ऐड किया हमने C R two O seven में तो ये हमारा सी आर ओ फोर बन गया, वही K two C R O four, तो क्या हो गया हमारा येलो कलर। अब जैसे आप इसमें एसिड ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा, वापस से डाइक्रोमेट बन जाएगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या है पोटेशियम डाइक्रोमेट की, इट्स एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक है, इन एसिडिक मीडियम, जैसे आप यहाँ देखोगे एसिडिक मीडियम में K two C R two O seven is a powerful oxidising agent और रिड्यूस हो जाता है ग्रीन कलर के सी आर थ्री प्लस में। अच्छा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है मतलब रिडक्शन हो रहा है। तो जब ये एसिडिक मीडियम है, एसिडिक मीडियम में C R K two C R two O seven oxidising agent है, कैसे है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है मतलब रिडक्शन हो रहा है, दिमाग में बिठा लो, रिडक्शन हो रहा है मतलब डिक्रीज इन OXIDATION STATE है। यहाँ कितनी OXIDATION STATE होगी, X minus eight equals to minus two, six है। यहाँ पे कितनी है, two x minus fourteen minus two, वही सिक्स है।
ठीक है। अब C R two O seven two negative है ना, फोर्टीन माइनस टू यहाँ जाएगा ट्वेल्व और टू सिक्स, यहाँ पे भी दो क्रोमियम की प्लस सिक्स है, मतलब एक की प्लस थ्री है, है ना, और यहाँ पे भी एक है, तो ये क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, मतलब K two C R two O seven जो हमारा है ये, ठीक है, बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अच्छा, अब यहाँ हम देखें तो यहाँ पे भी हमारी क्या है, x minus eight equals to, यहाँ भी सिक्स है, यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ हमने प्लस थ्री निकाली थी तो दो की हो गई प्लस सिक्स, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। फिर get reduced to Cr3 plus, then the relevant reaction, half reaction या half cell equation where the change in oxidation state from, ये है वो रिएक्शन, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे तो दो क्रोमियम थे तो एक क्रोमियम की प्लस थ्री थी। अब जो ओवरऑल रिएक्शन हमें ये दिखा रही है कि K two C R two O seven oxidising agent है, वो ये है। कैसे दिखा रही है ये देखो, यहाँ पे तो हमने देखी थी प्लस सिक्स थी, अब यहाँ देखो ये प्लस थ्री है, यहाँ क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, मतलब ये बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब in presence of sulphuric acid K two C R two O seven oxidise हो जाता है के आई में और आयोडीन में, ठीक है। H C L two C L two, फिर आयरन टू से आयरन थ्री में और एच टू एस से सल्फाइड में, sulphide to sulphate and S O two to H two S O four. तो ये सारी रिएक्शंस दी हैं। जैसे अगर सल्फ्यूरिक एसिड होगा तो K two C R two O seven oxidise हो जाएगा के आई से आई टू में, ये दिखा रहा है। एच सी एल होगा तो C L two plus two से plus three, H two S से एस, सल्फाइड से सल्फेट, फिर और एस ओ टू से H two S O four, ठीक है। Then बाकी सारी रिएक्शंस अगर आप इनको ऐड करते हो इक्वेशन 1.3 को, 1.3 को और वन पॉइंट, अ, वन फोर को, इन सबको ऐड करोगे आपको तो ये आपको ओवरऑल रिएक्शन मिलेगी, ठीक है। इतना कि ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आप यहाँ पे ये देखो क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, लैब में भी बहुत यूज होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। Chromyl chloride test is the confirmatory test for chlorine. Chlorine ion को अगर गैस नहीं लिखना चाहिए हमें, क्लोरीन लिखना चाहिए। अगर आपको क्लोरीन आयन डिटेक्ट, किसी ने पूछा क्लोरीन को कैसे कंफर्म करोगे, आप बोलोगे हम क्लोम-, क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट के थ्रू हम कंफर्म कर लेंगे। अब आप क्या करोगे इस टेस्ट में, पोटेशियम डाइक्रोमेट का यहाँ पे यूज होता है। आप क्या करोगे, एक टेस्ट ट्यूब लोगे, उस टेस्ट ट्यूब में थोड़ा सा, आ, जो भी आपको मिक्सचर मिला है जिसमें क्लोराइड आयन होगा होपफुली, तभी हम ये टेस्ट लगा रहे हैं। मिक्सचर लोगे, मिक्सचर में आप थोड़ा सा K two C R two O seven add करोगे सॉलिड, ठीक है। फिर आप यहाँ से ऐड करोगे सल्फ्यूरिक एसिड। जैसे ही आप, अब कौन सा कंसंट्रेटेड, जैसे ही आप कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करोगे और हीट करोगे, इसको हीट करोगे फ्लेम में, रेड कलर के वेपर्स आपको इवॉल्व होते हुए दिखेंगे, जो कि टेस्ट ट्यूब में ऐसे आपको दिखेंगे, ठीक है। अब जैसे ही आप इन वेपर्स को पास कराओगे NaOH के सोल्यूशन में, मान लो एक टेस्ट ट्यूब में NaOH और आपने वेपर्स को पास कराया, तो आपका येलो कलर का सोल्यूशन आएगा, येलो कलर का सोल्यूशन आएगा। और इस सोल्यूशन को एसिडिफाई करोगे एसिटिक एसिड के साथ और लेड एसिटेट डालोगे तो येलो कलर का प्रेसिपिटेट आएगा, क्योंकि हमने लेड एसिटेट डाला है और एसिटिक एसिड डाला है, बट हमने, हमारे पास था पोटेशियम क्रोमेट भी, तो लेड क्रोमेट का येलो प्रेसिपिटेट आपको मिलेगा, जो कि सॉल्युबल है NaOH में, और ये कंफर्म करता है क्लोराइड आयन कि थे इसमें। अब देखो रिएक्शन क्या हो रही है। रिएक्शन यहाँ पे ये NaCl है, ये मान लो ये कोई सॉल्ट था हमारा जो हमें मिक्सचर एनालिसिस में दिया था, ये हमने पोटेशियम क्रोमेट ऐड किया, सल्फ्यूरिक एसिड ऐड किया। क्रोमाइल क्लोराइड गैस का फॉर्मूला याद कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, वाइवा में पूछते हैं। C R O two C L two बना। अब C R O two C L two जैसे बना हमने NaOH solution में पास किया, ठीक है, सोल्यूशन में पास किया तो येलो कलर का सोल्यूशन आया, वो ये है, ठीक है। अभी हमने ऊपर पढ़ा था येलो कलर का किस वजह से आता है, येलो कलर किस वजह से आता है, K2CrO4 की फॉर्मेशन से। सेम चीज यहाँ पे आई है कि येलो कलर CrO4 की प्रेजेंस से आया। अब ये Na2CrO4 में जब हम लेड क्रोमेट डालेंगे, लेड एसिटेट डालेंगे, लेड क्रोमेट का येलो प्रेसिपिटेट आपको मिलेगा, लेड क्रोमेट का। And due to the formation of chromyl chloride gas, this test is known as chromyl chloride test. But ये टेस्ट जो है, अगर मर्क्यूरिक टिन और लेड और सिल्वर है तो ये टेस्ट नहीं हमें काम आता है, ये सिर्फ क्लोराइड का कंफर्मेटिव टेस्ट है। अब इसका यूज क्या है, तो देखो लेदर इंडस्ट्रीज में पोटेशियम डाइक्रोमेट का यूज होता है, ऑक्सीडेंट के रूप, रूप में इसका यूज होता है एजो कंपाउंड्स बनाने के लिए, ठीक है। बहुत ज्यादा इसका वॉल्यूमेट्रिक रिएजेंट, जब वॉल्यूमेट्रिक टाइट्रेशन करते हैं तो एज ए रिएजेंट यूज होता है, ठीक है। फिर रिएजेंट कह रही हूँ, इसका यूज होता है। फिर हम वॉल्यूमेट्रिक टाइट्रेशन में रिएजेंट की तरह आयरन सेकेंड का एस्टिमेशन के लिए यूज होता है, आयोडाइड के लिए होता है, प्राइमरी स्टैंडर्ड है, है ना, प्राइमरी स्टैंडर्ड की तरह यूज होता है वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में। एसिडिक सोल्यूशन में ये ऑक्सीडाइजिंग एक्शन है इसका, तो ये भी यूज होता है। फिर ऑर्गेनिक सिंथेसिस में यूज होता है। फिर preparation of chromium compounds like chrome red, chrome yellow etcetera, इन सब का, इन सब में यूज होता है। इन सब का यूज किसमें होता है, पिगमेंट्स में, है ना। फिर इसका tanning of leather, cleansing agent for glasswares, इन सब के लिए इसका यूज होता है, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में पोटेशियम परमैंगनेट, फिर हम पढ़ेंगे पोटेशियम फेरोसाइनेट, ऐसे करके हमें चार पांच पढ़ने हैं। सो आई होप आप लोग को ये वीडियो समझ आया होगा एंड, uh, थैंक यू।